आतांक के नियम यह होता है 2 is 2 power 3, 2 is 2 power 4 तो पावर जोड़ जाएंगी जब आधार सेम होता है तो यह हो जाएगा 2 की power 4 plus 3 यानी की 7 अच्छा, अगर 2 की power 3 multiplied by 3 की power 3 हो जाएं तो इसमें क्या है की power सेम है इसलिए 2 गुना 3, 6 की power 3 हो जाएगा अब यदी 2 की power 4 divided by 2 की power 2 हो जाएगी तो इसमें घट जाएंगी यानी 2 की power 4 बता 2 की power 2 बराबर है 2 की power 2 रह जाएगी 4 minus 2 यह होगा answer